Ranchi की एक ऐसी जगह जो एकीकृत बिहार में गुलजार हुआ करती थी, आज भूत बंगले से कम नहीं लग रही है। दरअसल Ranchi के होटल अशोक की दुर्दशा आज किसी से छिपी नहीं है। पूरे परिसर में जंगल जैसा दृश्य देखा जा रहा है। वहीं उस परिसर में बने एक ऑडिटोरियम हॉल जिसका उद्घाटन भी अब तक नहीं हो पाया है। अभी भी इस होटल के कुछ कर्मचारी इस आस में बैठे हैं कि केंद्र और राज्य सरकार इस पर पहल करेगी।
Ranchi का ये वीवीआईपी एरिया आप देख रहे हैं और ये किसी भूत बंगले से कम नहीं दिखेगा। यानी कि पहले ये नज़ारा दिखा देना चाहेंगे कि ये आप देख सकते हैं कि कंक्रीट जो है, जो जंगल यहाँ पर दिख रहे हैं, ये एकीकृत बिहार था, तब ये नामी गिरामी होटलों में शुमार हुआ करता था। और ऐसे में इसका निर्माण कह सकते हैं कि 1988 में हुआ था ये बिल्डिंग और इसकी अवस्था आप देख सकते हैं। अपने सहयोगी से चाहेंगे कि एक बार इस बिल्डिंग की अवस्था दिखाएं, किस तरीके से यहाँ पेंट वगैरह है, यानी कि सारी चीजें अब जर्जर हो रही हैं। खास करके इसकी स्थितियां तो हो ही रही हैं, जो छह लोग इस पर डिपेंड हैं, खास करके Ashok Hotel में काम कार्य करने वाले जो कर्मी हैं छह लोग, उन्हें दो जून की रोटी नसीब नहीं हो रही है। यानी कि आज कणकण को मोहताज हैं। और ऐसे में देखिए इनकी स्थिति यह है कि इन्हें केंद्र सरकार को अवगत कराना पड़ा है। मेल के जरिए ये आ, पत्र भेजा गया है कि ये आगामी 15 अगस्त को आत्मदाह करेंगे। यानी कि इसी परिसर में, ये Ashok Hotel का परिसर है और काफी समय से ये बंद पड़ा हुआ है। देखिए 1988 में निर्माण हुआ था, लेकिन ये बंद कब से पड़ा है इसकी जानकारी ले लेते हैं। कितने वीवीआईपी जो है यहाँ पर आया करते थे, नेता मंत्री से लेकर के और सभी बड़े चेहरे यहाँ पर देखे जाते थे। सबसे पहले अपना नाम बताइएगा सर।
दीपक सहाय।
अच्छा, ये कब से बंद पड़ा है?
2018 मार्च में बंद किया गया इसको। ये कह के बंद किया गया था कि इसे झारखंड गवर्नमेंट को हस्तांतरित किया जाएगा, छह महीना के अंदर ये झारखंड गवर्नमेंट को चला जाएगा और झारखंड गवर्नमेंट को सुचारू रूप से चलाएगी। लेकिन आज छह साल हो गया, अभी तक इसका ट्रांसफर नहीं हुआ है। 2020 में झारखंड सरकार के द्वारा केंद्र सरकार को इसका 51% शेयर का पैसा नौ करोड़ तिरासी लाख रुपया का भुगतान किया गया, लेकिन उसके बाद भी आज तक शेयर ट्रांसफर नहीं हुआ है झारखंड गवर्नमेंट को।
यानी कि झारखंड से आखिर ये पैसे केंद्र से ट्रांसफर हुआ, झारखंड गवर्नमेंट को नहीं मिला।
नहीं, झारखंड से ट्रांसफर हुआ सेंट्रल गवर्नमेंट को कि वो अपना इक्यावन परसेंट शेयर झारखंड को ट्रांसफर कर दे, लेकिन आज तक झारखंड गवर्नमेंट को शेयर ट्रांसफर नहीं मिला है।
हम भी मैडम यही सांत्वना देने के बाद भी अल्टीमेटली हम वीआरएस ले लिए और वीआरएस लेने के बाद में हम लोगों का जो पैसा किसी तरह से बारह ग्यारह करके हम लोग को दे दिया गया, ना पे स्लिप दिया गया ना कुछ दिया गया कि नहीं आपको इतना ही बनता है। और हम लोग का हमारे हिसाब से अभी हम लोग का आठ लाख रुपया हम लोग का और बनेगा।
और इन लोग तो मेंटेनेंस स्टाफ इन लोग का पंद्रह लाख रुपया और निकलेगा। लेकिन हम लोग के यहाँ का मैनेजमेंट को फ़ोन करते हैं, वो कभी फ़ोन ही नहीं उठाते हैं, ना उनके कोई पदाधिकारी फ़ोन ही नहीं उठाते, कोई फ़ोन नहीं उठाते हैं। कभी काल एक बार भूले से दूसरे फ़ोन से कर दिए, बोलते हाँ हाँ आप लोग का काम हो रहा है, ये हो रहा है, उसके बाद फिर नंबर पहचानने के बाद वो लोग फ़ोन ही नहीं उठाते हैं। हम लोग सैंतीस साल का सेवा इसमें दिए हैं, लेकिन हम लोग का पैसा शत प्रतिशत हम लोग को नहीं मिला, अभी तक अटका के रखे हुए, जबकि झारखंड गवर्नमेंट से लोग पैसा ले चुका है और हम लोग का कोई हिसाब किताब नहीं दे रहा है, और ना ही यहाँ का पदाधिकारी आते हैं, चुपके से चले जाते हैं, हम लोग कोई खबर नहीं होता है। तो हम लोग इस तरह से त्रस्त हैं मैडम, हम लोग बहुत पैसा फंसा हुआ है।
बिल्कुल, ये तो वीआरएस ले लिए हैं, लेकिन जिन्होंने वीआरएस नहीं लिया है अभी भी डिपेंडेंसी जो है इस पर है, यानी कि ये उम्मीद है कि आ, सरकार जो है इस पर पहल करेगी, लेकिन केंद्र और राज्य दोनों का ढुलमुल रवैया के कारण आज स्थितियां यह हो गई है कि इन्होंने घोषणा किया है कि आगामी 15 अगस्त को ये सामूहिक रूप से आत्मदाह करेंगे। अब देखना होगा कि अगला एक्शन जो है केंद्र का हो या राज्य का हो, वो क्या होता है। कैमरा पर्सन सुनील स्वांसी के साथ रुचि शर्मा, kashish news, Ranchi.